नमस्कार साथ योग कैसे आप सब आखों में अर्मान लिया है मंजल को अपना मान लिया मुश्कल क्या आसान क्या जब ठान लिया तो ठान लिया आप सब ने राश्पति से रिलेटि कुछ इंपोर्टन पॉइंट और अनिचीद का एक पार्ट आ चुका है आप सब ने उसको अच्छे से रिवाइज भी किया हुगा आज हम उसके सेकेंड पार्ट में उसके अनचीदों के बारे में डिसकस करते हैं आटिकल 59 में राश्पति पत के सर्तों को उल्लेकि कौन ब्यक्ति राश्पति बन सकता है जैसे वह कोई लापका पत धाराण ना करता हूँ वह पाग राश्पति को सबत दिलाता है राश्पति समिधान के समझ अक्री सबत को लेता है और राश्पति क्या करता है समिधान का संरच्छा को समिधान का मूल संरच्छा कोन है हमारा सुप्रेम कोड अंचे 61 में महाभ्यूग प्रक्रिया का उलेक है महाभ्यूग प्रक्रिया क्या ह और महावियोग प्रक्रिया लाने से पूर 14 दिन पूर राष्ट्पती को इसके सूचना अवस्थ देनी होती है। अगर किसी काराण से राष्ट्पती नहीं है या राष्ट्पती पर महावियोग प्रक्रिया लगाकर उसको हटा दिया गया है। उसका अंत्यों निरने कहांपे होता है। सूप्रेम कोर्ट मैं। आटिकल 72 में है राष्ट्पती के छमादान सकती का उले के राष्ट्पती के छमादान सकती दी गई है। तो इसका उले किसमित चमादान की सक्तिका Article 72 में Article 74 के 1 में मंत्र परषद का उले के राश्ट पति मंत्र परषद की सलापर काम करेगा और मंत्र परषद का प्रमुक को अनुत है प्रिधान मंत्री में इसलिए जो भी हमारे काम होते हैं जो भी विदेशों से संधिया होते हैं नीतिया होते हैं जो जी सब किसके नाम पर होते हैं राश्टपती के नाम पर क्योंकि राश्टपती क्या करता है मंत्री परशत के सलापर ही काम करता है Article 80, Article 80 में राजसभा के सदस्यों को मनुनी थे राजसभा में क्यों थे? 12 जो सदस्यों होते है 12 सदस्यों को मन करता है? राश्टपती करता है इसका उन्लेक्या Article 80 में तो इस सारे पॉइंट को नोट कर लीजे और इसका एक वीडियो और आएगा तो अगर आपने पहरे वाला नहीं देखा तो उसको भी दीख लीजिए और दूसरे वीडियो को भी अच्छे से देख लीजिए नोट्स बना ये पढ़ाई करते रही है